आप सुन रहे हैं विविध भारती। पिटारा। आज पिटारा में पेश है।
Aaj Ke Mehmaan.
अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। आनन्द मङ्गल मङ्गलम् आनन्द मङ्गल मङ्गलम् हितप्रियं भारत भारतम्। हितप्रियं भारत भारतम्। स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्।
दोस्तों नमस्कार। एक फिल्मकार जिसने अपनी फिल्मों के जरिए समाज को दिखाया आईना, एक फिल्मकार जिसकी फिल्मों ने कमाई देश विदेश में ख्याति और जीते राष्ट्रीय पुरस्कार। Page three, Chandni Bar, Fashion, Satta और कॉरपोरेट जैसी फिल्मों के निर्देशक पद्मश्री Madhur Bhandarkar. इनसे बातचीत की आपके इस दोस्त यूनुस खान ने। दोस्तों Aaj Ke Mehmaan कार्यक्रम में आज Madhur Bhandarkar हमारे साथ हैं। मधुर जी, बहुत बहुत स्वागत। विविध भारती से आपका पुराना नाता है।
नमस्कार। इस बात की खुशी होती है कि विविध भारती जो इतने सालों से हम सुन रहे हैं और आज मैं आपके सामने बैठा हूँ और इस माध्यम से मैं कई लोगों से कनेक्ट कर पाऊँगा।
जी मधुर जी, इंदू सरकार ने काफी चर्चा बटोरी है और इस फिल्म की जितनी चर्चा की उम्मीद आपने की थी उससे ज्यादा दोनों तरह की चर्चाएँ हुई हैं, बताइए।
बहुत बहुत खुशी होती है आज जब आपसे के साथ मैं बात कर रहा हूँ तो आज शुक्रवार है और तीसरे हफ्ते हमारी पिक्चर ने बहुत से सारे थिएटर्स में अभी भी चल रही है। हालाँकि आप पिछले हफ्ते दो हफ्ते से देखिए कई बड़े-बड़े दिग्गजों की फिल्म आई है, लेकिन इंस्पाइट ऑफ that हमारी छोटे बजट की फिल्म जो एक बहुत ही प्रॉफिटेबल वेंचर इंदू सरकार, उसकी प्रशंसा हुई है, लोगों ने इतनी तारीफ की है, वर्ड ऑफ माउथ अच्छा क्रिटिकल अक्लेम हुई है पिक्चर। तो इस बात की खुशी होती है कि एक छोटे बजट की फिल्म, एक मुद्दे की पिक्चर, एक ऐसा मुद्दा जो मेरे ख्याल से कम लोग दिखाना चाहते या बात नहीं करना चाहते, और लोगों ने इसे पसंद किया।
मधुर हमेशा मुद्दों पर आधारित फिल्में बनाते हैं और उनकी फिल्में हमेशा किसी न किसी तरह से चर्चा बटोरती हैं। ये मुद्दे कहाँ से पकड़ते हैं मधुर?
मेरे ख्याल से मैं हमेशा ही जितनी फिल्में बनाई है, Chandni Bar, Page three, Corporate, Fashion, Heroine या ट्रैफिक सिग्नल, जेल, अलग-अलग विषय का सब्जेक्ट अलग-अलग, मेरे ख्याल से मेरे में देखने जैसा एक जर्नलिस्ट छुपा हुआ है। लोग हमेशा कहते हैं कि कोई आर्टिकल लिखता है, कोई किताब लिखता है, कोई ब्लॉग लिखता है, मधुर फिल्म बनाता है। <laughs> तो मेरे ख्याल से ये मेरे में है, मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर मैं शायद फ़िल्म मेकर नहीं होता तो जर्नलिस्ट बन जाता, क्योंकि मेरे में एक जर्नलिस्ट वाकई में छुपा हुआ है और मुझे लगता है कि मैं फ़िल्म के माध्यम से उसको बाहर लाता हूँ और सेलुलाइट पे बड़े पर्दे पे दिखाता हूँ लोगों को और लोग उसे सराहते हैं, पसंद करते हैं। और मैंने हमेशा ही इतने सालों में आपने देखा, मैंने अपने टाइप का सिनेमा बनाया, कभी मेरा सिनेमा मैंने चेंज नहीं किया है। पिक्चरें कभी चलती है कभी नहीं चलती है, लेकिन बजट मेरा बहुत ज़रूरी होता है उसको मेंटेन करना और उस तरह की फ़िल्म बनाना और एक मैसेज जो है लोगों को पास जाता है। और मैं कहता हूँ हमेशा मेरी फ़िल्म ये नहीं कि था प्रीची होती है, मैं हमेशा कहता हूँ कि फ़िल्म जो होती है समाज का आईना है। मेरी फ़िल्म खास करके समाज का आईना है, जो सत्य घटना होती है, जो रियल होता है, वही मैं लोगों के सामने लाता हूँ।
बिल्कुल, हमेशा से आपने ऐसे सिनेमा पर ज़ोर दिया है जो समाज को किसी न किसी तरह से कोई संदेश दे या हालात पर कोई कमेंट करे, आईना दिखाए, व्यंग्य करे कि देखिए ये हालात हैं। आज जबकि सैकड़ों करोड़ की बात होती है और इतने वीक और इतना कलेक्शन की बात होती है, इसके बीच में आपने एक अपनी तरह के सिनेमा का रास्ता निकाला है। मुझे बताइए कि ये जो रास्ता Madhur Bhandarkar style of cinema का है, ये कितना मुश्किल रहा है आपके लिए?
बड़ा मुश्किल रहा है क्योंकि पिछले सत्रह सालों से फ़िल्म बना रहा हूँ मैं। चांदनी बार से अगर आप मेरा जर्नी उससे पहले भी बना रहा, हालाँकि मैं 99 में मेरी पहली पिक्चर आई थी त्रिशक्ति, लेकिन अगर सक्सेस आप देखो तो चांदनी बार से हिंदू सरकार का जो जर्नी है बड़ा अच्छा रहा है।
जी।
वो भी मैंने डेढ़ करोड़ की फ़िल्म बनाई थी चांदनी बार उस वक्त, और इस वक्त भी ये छोटे बजट की फ़िल्म मैंने बनाई हिंदू सरकार। तो मेरे ख्याल से एक जर्नी इतना सत्रह साल में रहना और आज की तारीख में देखें तो यंग यंग फ़िल्म मेकर्स आते हैं, सिनेमा काफ़ी चेंज हुआ है, टेक्निक चेंज हुई है, वीएफएक्स चेंज हुआ है, कंप्यूटर ग्राफिक पूरा चेंज हुआ है जो सत्रह साल पहले नहीं था। आज मुझे कई चीज़ सीखने मिलती है एज अ फ़िल्म मेकर भी, क्योंकि टेक्निक चेंज होता है मोबाइल फ़ोन के एप्लीकेशन की तरह, वो हर पंद्रह दिन में आता है नया <laughs> और वो चेंज होता है, हर नया पंद्रह दिन में आता है, कुछ नया आता है, नया एप्लीकेशन आता है, फिर सीखना पड़ता है, अरे ये क्या अभी आ गया, ये क्या हो गया, एक सीखने जब खत्म नहीं होता दूसरा आ जाता है। तो सिनेमा का भी मुद्दा सेम है। एक जमाना होता था जब सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली का टाइम होता था, वो टाइम चला गया। आज जो है वो तीन दिन का, जैसे इंडस्ट्री के लैंग्वेज में वो खेल है कि फ्राइडे सैटरडे संडे का खेल है और वीकेंड का खेल है।
खेल।
तो मुझे इस बात की खुशी है कि पिक्चरें बहुत जगह रिलीज होती है। पहले हमारी पिक्चर होती थी जैसे कि श्याम बेनेगल, गोविंद निहलानी या केतन मेहता, ऐसी फ़िल्में होती जो बहुत मैटनी शो में लगा करती थी, कम थिएटर में लगा करती थी। लेकिन आज हमें वो प्लेटफॉर्म मिलता है जहाँ बड़े स्क्रीन पे लेवल पे ज़्यादा पिक्चर रिलीज होती है और आपके पास आज माध्यम है, सोशल मीडिया है, ट्विटर है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, वीडियो एक बहुत बड़ा माध्यम है लोगों से कनेक्ट करने का। गाड़ियों में आप रेडियो सुनते हो ट्वेंटी फोर सेवन। सो मेरे ख्याल से ये काफ़ी चीज़ें जो है लोगों के पास आई है, लोग के साथ आपकी पिक्चर जाती है, लोग उसे पहचानते देखते। तो सिनेमा काफ़ी चेंज हुआ है। अगर मैं इतने साल की बात करूँ तो काफ़ी टाइम चेंज हुआ है। हर तीन चार साल में एक तरीका चेंज हुआ है। कॉर्पोरेट जगत के लोग आ गए हैं, अभी ऑर्गेनाइज्ड हो गया है, तो काफ़ी परिवर्तन तो आया है। मैंने जैसे कहा मोबाइल एप्लीकेशन की तरह हर छः महीने में चेंज हो जाता है। तो सीखने मिलता है एज अ फ़िल्म मेकर भी मैं सीखता हूँ।
बिल्कुल। यहाँ एक गाना सुनने की बारी है तो इंदु सरकार का आपका पसंदीदा गाना कौन सा है? वो सुनवाते
मुझे आवाज़ गाना बहुत अच्छा लगता है। मोनाली ठाकुर का जो गाना है बहुत प्यारा गाना है वो वो गाना मैं सुनना चाहूँगा।
जी। बहुत बढ़िया पुनीत ने इसको लिखा है और अनु मलिक का संगीत है।
हाँ। संगीत है हाँ।
विविध भारती पर मधुर भंडारकर। आपने बात की कि आप पंचमदा के फ़ैन हैं, आगे चलकर इसी इंटरव्यू में उनका आपकी पसंद का गाना तो बजाएँगे। आपके चैम्बर में गुरुदत्त की फ़ोटो लगी है, आप जहाँ बैठते हैं वहाँ, ये क्या माजरा है?
ये मेरे ख्याल से जैसे गुरुदत्त ने बहुत सारे फ़िल्म मेकर को इंस्पायर किया है और जो उनकी फ़िल्म थी बहुत ही जैसे हम कहते हैं अहेड ऑफ़ टाइम माने जाते थे और उन्होंने जो फ़िल्में बनाई है are par Mrs and Mrs fifty five Kaagaz Ke Phool, Pyaasa तो मेरे ख्याल से अपने आप में वो बहुत बड़े इंस्टीट्यूशन थे और उनकी पिक्चराइजेशन की हम बात करें, उनकी फोटोग्राफी जो उन्होंने शूट की उस वक्त पे सिनेमास्कोप पहली पिक्चर कागज़ के फूल बनाई थी उन्होंने और जिस तरह से उन्होंने और बैकलाइटिंग की हम बात करें कई चीज़ें जो है गुरुदत्त बहुत अपने टाइम से बहुत अहेड थे।
हम्म। हम्म।
कागज़ के फूल जैसी फ़िल्म फिफ्टीज में बनाना अपने आप में बहुत थी कि एक डायरेक्टर का फेलियर के ऊपर पिक्चर बनाना। और आज अभी भी आप पिक्चर देखो उसको आप आज की तारीख में भी उसको रिलेट कर पाओगे कि आज के सरकमस्टांसेस के हालात से कि किस तरह से ग्लैमर वर्ल्ड है। तो मेरे ख्याल से बहुत ही करीबी से मेरे ख्याल से उन्होंने वो उस पिक्चर को सोचा है।
हम्म।
हालाँकि लोग उस कहते उस वक्त तो पिक्चर चली नहीं थी, लेकिन आज भी वो पिक्चर कल्ट है और वो फ़िल्म, मैंने बोला कि गुरुदत्त जो है एक ऐसे इंस्टीट्यूशन है जो कहीं जनरेशन को और आने वाले कहीं जनरेशन को भी इंस्पायर करे। तो मेरे को वाकई में लगता है कि वो इतने इंस्पायर करते हैं फ़िल्म मेकर्स को और उनकी पिक्चर जब जब देखते तो जब जब कुछ सीखने मिलता है हमें।
गुरुदत्त के अलावा और कौन है जो आपको इंस्पायर करते हैं?
बहुत जने राज खोसला साहब है जिन्होंने मेरा गाँव मेरा देश मेरा साया वो कौन थी जैसी फ़िल्में बनाई और सीआईडी और विजय आनंद साहब मुझे
हम्म। उनकी तरह क्राइम थ्रिलर बनाने की तमन्ना नहीं है?
बहुत बहुत है बहुत है बहुत दिल है। देखो राज खोसला भी वर्सेटाइल फ़िल्म मेकर थे उन्होंने मैंने अलग अलग टाइप की फ़िल्में बनाई है कभी। मेरा गाँव मेरा देश देख लिए कच्चे धागे देखो मैं तुलसी तेरे आँगन की देखो अलग जॉनर की फ़िल्में बनाई उन्होंने कमर्शियल भी बनाई एक पॉट बॉयलर जिसको कहते वही बनाई हर टाइप का सिनेमा।
हम्म। ये
दूसरे मुझे दूसरा डायरेक्टर मुझे विजय आनंद साहब बहुत ही कमाल के, जैसे कि गाइड, तीसरी मंजिल जो उन्होंने फ़िल्म बनाई, कोई बोलेगा नहीं जैसे गाइड बनाई, तीसरी मंजिल बनाई है और ज्वेल थीफ जैसी फ़िल्म उन्होंने बनाई है, ब्लैकमेल फ़िल्म बनाई है, तो बहुत अलग।
क्या बात है।
और मुझे जब बाद में नाइन्टीज़ की हम बात करें, मणि रत्नम साहब मुझे बहुत ही बेहतरीन फ़िल्म मेकर लगे, जिससे मैं बहुत इंस्पायर हुआ, क्योंकि जब मैं असिस्टेंट डायरेक्टर से ज्वाइन किया तो मणिरत्नम हमेशा ही उनकी फ़िल्में रोजा हो, बॉम्बे हो, उसके पहले भी मैंने उनकी साउथ की फ़िल्में, तमिल पिक्चरें काफ़ी देखी थी, अंजलि हो, अग्नि नक्षत्रम हो, कई ऐसी फ़िल्में।
हम्म हम्म।
तो मेरे ख्याल से ये काफ़ी लोगों को इंस्पायर किया हो फ़िल्म मेकरों ने। तो ऐसे ये चार पाँच जो है फ़िल्म मेकर जो हमको लगता है इनकी पिक्चरें हमेशा ही आगे वाले जनरेशन को भी कनेक्ट करेगी।
तो इनमें से किसी एक फ़िल्म का एक आपका पसंदीदा गाना यहाँ पर हो जाए।
मैं ज्वेल थीफ का कहूँगा विजय आनंद साहब का, आसमां के नीचे हम आज अपने पीछे गाना, वो मुझे बहुत ही बेहतरीन गाना लगता है, प्यार का जहाँ बसा के चले, जो बहुत ही कमाल का गाना है।
आहा। क्या बात है। क्या बात है, सुनते हैं। मधुर जी, हम बात करें पुराने डायरेक्टर्स की और एक ज़माना था जबकि आप का ताल्लुक जो है वो एक वीडियो लाइब्रेरी से हुआ करता था और आप डिलीवरी भी किया करते थे।
हाँ हाँ।
उस दौर को याद कीजिए और बताइए कि सिर्फ़ डिलीवरी थी या फ़िल्मों से वो पूरा फ़िल्में देखना, उनको जीना, वो सब हो रहा था?
हाँ मैं ये ज़रूर कहूँगा, ये अच्छा आपने सवाल पूछा है, क्योंकि मैं बहुत ही गरीब जैसे होता है मध्यम वर्ग से निकला हूँ, खार में रहता था मैं और अभी वहीं रहता हूँ। लेकिन उस वक्त मैं पढ़ाई में बहुत ही कभी होशियार नहीं था। मैं इसलिए ये रिकैप करना चाहता था कि दर्शक जो अभी कनेक्ट हुए ताकि उनको पता चले कि मैंने पढ़ाई ज़्यादा की नहीं, स्कूल भी नहीं गया मैं, छठवीं के बाद मैंने कभी पढ़ाई नहीं।
ये ज़िंदगी की पढ़ाई की आपने।
हाँ हाँ हाँ। तो हालात ऐसी थी गरीबी की कि बहुत हालात खराब थे, घर में पैसे नहीं थे और किल्लत थी पैसे की। तो मैंने उस वक्त पे वीडियो कैसेट का व्यवसाय शुरू किया, घर घर में जाके वीडियो कैसेट देना। तो मेरे पास दो वीडियो कैसेट थी, उसके बाद चार हुई, पाँच हुई, ऐसा मैंने अपना बिज़नेस को एक्सपेंड किया। और तकरीबन उस वक्त मुझे यार से खार से लेकर मैं वर्सोवा, यहाँ पे कुछ नहीं था, यहाँ पे पूरे जंगल जंगल था। उस पर मैं साइकिल में आता था, मैं वीडियो कैसेट देता था।
हम्म।
कहीं हर तबके के लोगों को मैंने वीडियो कैसेट दी है, चाहे वो बंगले में हो, चाहे वो फाइव स्टार होटल्स में हो, चाहे वो अपार्टमेंट्स में हो, कॉर्पोरेट सेक्टर के हो, बार गर्ल्स हो, वही वही बार गर्ल्स हो, मैंने अलग अलग लोगों को अंडरवर्ल्ड्स के लोग कहते थे जिस उस वक्त पे वो सब बैठे थे, भाई लोग जिसको कहते थे वो हो, झुग्गी झोपड़ियाँ हो छोटी सी छोटी, वहाँ गली कूचे में जाके मैं वीडियो कैसेट देता था।
बार गर्ल्स हो। हम्म।
मैं सैटरडे संडे मुझे याद है, क्योंकि सब मिलके वो एरिया में वीडियो और टीवी को हायर करते थे और वो पिक्चर देखते थे। तो मुझे याद है ये कि लोग कहते हैं कि मधुर जो हर तबके की ऊपर फ़िल्में कैसे बनाता है, ये उस वक्त का एक्सपीरियंस है मेरा।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
जैसे ट्रैफ़िक सिग्नल भी बनाता हूँ, कॉर्पोरेट भी बनाता हूँ, देखने जाओ तो अलग अलग स्टेटा के लोग हैं, फैशन भी एग्जैक्टली, मतलब अलग अलग स्टेटा के लोग हैं।
फ़ैशन भी बनाते
तो मुझे कनेक्टिविटी की एक अच्छी आदत है कि मैंने ज़िंदगी सीखी है और मुझे लगा कि मैं साइकिल में वीडियो कैसेट खार से लेके आता था, यहाँ पे चलता था, मुझे याद है सब लोग को, फिल्मी लोगों को मैंने बहुत कैसेट दी है, बहुत से फिल्मी कलाकारों को कैसेट दी।
हम्म हम्म। कोई एक याद?
मुझे याद तो बहुत लोग हैं, लेकिन मुझे एक व्यक्ति जो भी मुझे जानता है, जो पर्सनली जानता है, मैं वही हूँ, वो है सुभाष घई साहब। उनको पता मैं वही मधुर हूँ। और मिथुन चक्रवर्ती, मिथुन दा को पता है कि मैं वही वीडियो कैसेट लाइब्रेरी वाला हूँ जो मैं उनके घर में आता था।
जी जी मुझे याद है ये बात।
चार साढ़े चार साल मैंने उनके घर में वीडियो कैसेट दिया।
हम्म।
सुभाष घई साहब के घर में बीच में हालांकि उन्होंने मेरे को खाने के लिए बुलाया था, तो मैं बैठा था, तो मैंने उनकी उसमें वाइफ को बोला मधुर हमारे घर में वीडियो कैसेट, उनको याद नहीं होगा क्योंकि शक्ल भूल जाते हैं, बचपन में अलग होते हैं, जैसे टाइम होता है।
जी जी।
लेकिन मुझे याद है मेरी जैसे एलिफेंट मेमोरी लोग कहते हैं मुझे, मैंने अच्छा मुझे कई लोग ऐसे भी मिलते हैं आके कभी फोटो खींचते हैं तो मैं उनको बोलता हूँ आप वो बिल्डिंग में रहते थे, आपके घर में ये था, ये गणपति की मूर्ति थी, ये राइट हैंड साइड में आपके पास ये फिलिप का टीवी था, तो कहते आपको कैसे मालूम?
गजब।
मैं मैं आपके घर में वीडियो कैसेट देता था। <laughs> तो ये बड़ा अच्छा लगता है मुझे उनको रिकैप करना, चाहे वो एक्टर हो, चाहे वो कॉर्पोरेट जगत के लोग हो, चाहे वो सामान्य मानुस हो, तो मुझे अच्छा लगता है उनको याद दिलाना।
जी।
अच्छा आप आप वीडियो कैसेट अभी बताओ, अगर मैंने आपको पंद्रह साल पहले आपके घर की पूरा डायग्राम बता दिया तो आप बड़ा अचंभे हो गए कि यार आप कैसे बोल रहे हो मुझे?
बहुत बड़ी बात है डेफिनेटली।
मैं बोलता था यहाँ नटराज की मूर्ति हुआ करती थी, वहाँ पे गोदरेज का कबाड़ हुआ करता था, यहाँ पे ये होता था, वहाँ पे वो होता था। तो देश के आपके घर में ये नेल्को का टीवी होता था, तो देश to get very shock कि माय गॉड इतनी डिटेलिंग कैसे, वो इसी को पता होगा जिसने घर में, जैसे मेरा फोटोग्राफिक इमेज है, मैं देख लेता हूँ, मैं तुरंत पहचान जाता हूँ।
ओह! बिल्कुल।
तो मुझे इस बात से खुशी होती है, मैं अभी भी उनको याद दिलाते, they can't believe it के कि मधुरी एक हमारे घर में वीडियो कैसेट देता। तो ये मैंने वैसा किया तकरीबन चार साढ़े चार साल, लेकिन मैंने वो साढ़े चार साल में इतनी फिल्में देखी, इतनी फिल्में देखी। जैसे अभी भी मेरे को दोस्त लोग हैं, अभी तो गूगल आ गया, उससे पहले मेरे को हमेशा लोग इंसाइक्लोपीडिया ऑफ बोलते थे कि मधुर जो है, मधुर को आपके सामने गूगल करने की जरूरत नहीं, कौन सा साल कौन सी पिक्चर <laughs> तो आप पूछो तो बता देता है।
हाँ।
तो काफी मुझे ये था, लेकिन अभी टाइम ऑब्वियसली चेंज हो गया, अभी तो गूगल आ गया तो आप इंटरनेट पे जाते, लेकिन वो जब गूगल नहीं था तो मुझे याद है मेरे दोस्त लोग दुबई, अमेरिका, लंदन से फोन करते थे, तो बैठ के अंताक्षरी खेलते थे, तो उनको गाना याद नहीं आता था तो फोन करते थे मुझे रात को कि मधुर यार ये गाना है, ये कौन से पिक्चर का गाना बता, तो मैं उनको बोलता था उस वक्त।
क्या बात है।
तो मेरे ख्याल से ये अपने आप में एक कला है। और मैंने जैसे ज़िंदगी में चीज़ें देखी, फिल्में देख के, उस वक्त जब मैं इतना छोटा था, जैसे मैं कहता हूँ कि 14-15 साल का जो स्कूल में जाने वाला व्यक्ति जब एक कोई पिक्चर देखता था वो पिक्चर देख के भूल जाता था, लेकिन मैं पिक्चर देखता था और मैं सोचता था ये ट्रॉली कैसी चली होगी, ये आउट फोकस शॉट क्यों होगा, ये क्रेन नीचे क्यों आया, ये परफॉर्मेंस कैसे है।
बिल्कुल।
तो मैं पिक्चर देखता जब मेरे साथ की जो मेरे फ्रेंड्स थे वो जाके पिक्चर देख के भूल जाते थे, लेकिन मैं उसको दोबारा जाके थिएटर में अकेले जाके देखता था या वीडियो कैसेट पे देखता था कि ये ऐसी ट्रॉली क्यों चली।
बिल्कुल।
फिर मैं जाके शूटिंग्स में बहुत देखी, मैंने बहुत शूटिंग्स देखी, जा जाके मैं खड़ा होता था शूटिंग्स पे और ऑब्जर्व करने का बड़ा शौक था कि किस तरह एक गाना, जैसे उस टाइम पे हमारे घर के बाजू में एक होटल ओरिएंटल पैलेस हुआ करता था, अभी भी है, लेकिन वहां पे जो डिस्को एक पब था, वहां पे कमाल कमाल की पिक्चर है।
हम्म हम्म। हम्म।
जैसे याद है आपको गाना डिस्को 82 खुददार पिक्चर का गाना, किशोर कुमार लता दीदी ने गाया था, तो वो गाना मैंने पूरी शूटिंग जाके देखी है।
हम्म।
रवि टंडन साहब डायरेक्टर थे पिक्चर के, रवीना के बाद फिर तो मैंने रवीना के डैडी को बोला था एक बार जब मैं उसके सत्ता कर रहा था, तो मैंने पूरी गाना की मैंने शूटिंग देखी वहाँ पे।
रवीना के पिताजी।
जैसे फिर और एक गाना था राजकुमार कोहली साहब का, नौकर बीबी का, यार मिला प्यार मिला बप्पी लहरी का, तो वो भी मैंने पूरी शूटिंग जाके देखी, अनीता राज जी और धर्मेंद्र का गाना था वो।
ओहो।
तो मैं जाके ऐसे कहीं पिक्चर है, ये पॉपुलर गाना है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने कम से कम वहाँ पे सौ पिक्चर की शूटिंग देखी। जा जाके मैं महबूब स्टूडियो में जाता था, देव साहब की शूटिंग होती थी, स्वामी दादा की मुझे याद है, जाके मैं खड़े होकर पिक्चर की शूटिंग देखता था। कई ऐसी पिक्चर रहती थी उस वक्त पे, तो जहाँ पे मुझे नमक हलाल की मुझे याद है, स्टेज स्टूडियो में यहाँ पे नटराज जिसको स्टूडियो बोलते हैं, एसी हॉल हुआ करता था, तो मुझे याद है वो फेमस गाना जो प्रवीण बबी जी का, छोटा थे हम लोग, हम लोग जाते थे, रात बाकी नहीं, वो जवानी जाने मन हसीन महबूबा, तो वो गाना मुझे याद है अच्छी तरह, मैं जाके देखता था अमित जी, शशि कपूर और प्रवीण बॉबी जी, मैं बहुत बड़ा फैन उनका रहा, तो मैं जाके देखता था, बस उसको ऑब्जर्व करता था किस तरह से गाना चल रहा है, बड़ा सेट था, मुझे याद है वो स्टेज स्टूडियो में लगा था।
रात बाकी। ओहो ओहो हो।
तो ये ऐसी कई चीजें मेरे को अभी भी याद है।
आपको ऐसा नहीं लगता कि मधुर भंडारकर को अपनी ही लाइफ पे फिल्म बनाना चाहिए?
ये कहीं लोग मुझे पूछते हैं और हर इंटरव्यू बिना इसके खत्म ही नहीं होता है।
कि मधुर भंडारकर की जर्नी बड़ी इंटरेस्टिंग है, दिलचस्प है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, कहीं एंगल है उसमें। अभी नहीं, पता नहीं, मेरे ख्याल से कोई किताब आनी चाहिए इस पे, उसके बाद मेरे ख्याल से बुक बननी चाहिए फिर।
आपको तो बायोग्राफी लिखनी चाहिए अपनी।
हाँ ऐसा कहते हैं लोग और कहीं ऐसे लोग हैं जो चाहते कि मैं बायोग्राफी लिखूं या मेरे बारे में लिखा जाए, क्योंकि अभी लोग कहते हैं इतने साल हो गए आपको लिखना चाहिए। तो कई लोग हैं जो इंटरेस्टेड है तो मैं देखूँगा, बैठूँगा, अभी थोड़ा सा इंदु सरकार से निकलूँ बाहर, फिर मैं बैठ के देखूँगा क्या लिखना चाहिए, क्या नहीं लिखना चाहिए।
अब मधुर जी, यहाँ एक गाने की बारी है तो जिस दौर की हम बात कर रहे हैं, आपने इतनी सारी शूटिंग्स देखी थी, उनमें से एक गाना चुन लीजिए।
मेरे ख्याल से रोटी का गाना राजेश खन्ना मेरे फेवरेट है, ये पब्लिक है, सब जानती है।
पब्लिक आपकी फ़िल्मों को सत्रह सालों से जान पहचान रही है। ये वो फ़िल्में हैं जिनमें अमूमन बहुत बड़े स्टार्स नहीं होते हैं, लेकिन मुद्दा बड़ा होता है, कहानी बड़ी होती है और कुल मिलाकर एक पैशन बहुत बड़ा होता है।
मुद्दा इशू बड़ा होता है।
कई लोग आपकी तुलना वीडियो कैसेट बिज़नेस की वजह से क्वांतीन तारंतीनो से करते हैं।
जैसे करते हैं हाँ।
कैसा लगता है आपको?
मेरे ख्याल से वो बहुत बड़े फ़िल्म मेकर है और बहुत इंस्पायर करते हैं लोगों को। उनकी भी वीडियो कैसे लाइब्रेरी थी, मेरी वीडियो कैसे लाइब्रेरी थी। तो ऐसे कई बार होता है वीडियो कैसे लाइब्रेरी वाले डायरेक्टर बन जाता है। लेकिन मेरे ख्याल से उसकी मेहनत बहुत होती है और मुझे इस बात की खुशी होती है कि इस तरह की मेरी प्रशंसा उनके साथ होती है और लोग कहते हैं कि मधुर का जो सिनेमा है, इंडिया टुडे ने सबसे पहले मेरे को याद है, बहुत साल पहले लिखा था ये क्विंटिन टैरेंटिनो और मधुर भंडारकर ऑफ़ या आया।
हम्म। ऑफ़ इंडिया।
तो मुझे इस बात की खुशी है कि मुझे इस बात पे अच्छा लगता है और मैंने इतने सालों में मैंने आपने देखा कि मैंने मधुर ने अपनी खुद की जर्नी है। मैं एक ऐसा फ़िल्म मेकर हूँ जिसको क्रिटिकल अक्लेम मिलता है, समीक्षकों से प्यार मिलता है और बॉक्स ऑफ़िस पे सक्सेस मिली है और उसे राष्ट्रीय पुरस्कार तौर पे भी लोगों ने इसे सराहा है। तो मेरे ख्याल से ये तीनों जो चीज़ें होती है बहुत कम फ़िल्म मेकर को उनके करियर में आता है।
बिल्कुल।
और मुझे इस बात की खुशी है कि तमाम चीज़ें मुझे मिली, स्टेट अवार्ड हो, नेशनल अवार्ड हो, पद्मश्री हो, पद्मश्री हो, सब मुझे मिला है।
पद्मश्री हो।
और मेरे ख्याल से और क्या चाहिए और क्या मांग सकते लोग,
विविध भारती पर मधुर भंडारकर। कैसा लगता है?
मेरे ख्याल से
चार नेशनल अवार्ड, पद्मश्री, तमाम चीज़ें।
बहुत बहुत अच्छा लगता है जब मैं अपने आप को देखता हूँ पीछे और अपने आप की ज़िंदगी देखता हूँ। जैसे मैंने कहा आपको कि मैं कितनी गरीबी से, कितनी कठिनाइयों से लाइफ में आगे आया और वीडियो कैसेट का व्यवसाय करके घर घर में वीडियो कैसेट दे देकर मुझे याद है मैंने कई ऐसे घर होते थे जहाँ पे लिफ्ट भी नहीं होती थी, लिफ्ट या लिफ्ट बंद होती थी कभी कभी सैटरडे संडे की याद है दस माला बारह माला चल के मैं ऊपर जाता था क्योंकि कहीं की वीडियो कैसेट जो हमने पहले दिए होते वो लेना पड़ता था किसी और के चाहिए के लिए।
हम्म।
तो मुझे याद है बारह माला तेरह माला में चल चल के जाता था और वो चीज़ें मुझे अभी भी याद है।
हम्म हम्म।
और मैं आपको बताऊँ कि बहुत अच्छा लगता है जब अपने आप को आज मैं देखता हूँ कि मुझे याद है जब पहली बार मुझे विज्ञान भवन में नेशनल अवार्ड मिला था चांदनी बार के लिए, जब मैं जा रहा था स्टेज पे तो जब मेरा नाम अनाउंस होने से पहले मैंने अपने को चिमटी मारी थी।
ये चेक करने के लिए हकीकत है या मैं सपना देख रहा हूँ मैं?
क्या ये रियलिटी है?
क्योंकि इतना मैंने स्ट्रगल संघर्ष देखा, पहली पिक्चर चली नहीं बॉक्स ऑफ़िस पे लोगों ने करियर बोला खत्म हो गया, आपका कुछ होने वाला नहीं है। तो ऐसे कई बार मेरी जो है प्रोफेशनल ऑबिचुरी लिखी जाती है <laughs> कि अरे खत्म हो गया ये तो अभी कुछ नहीं। तो लेकिन मैं बार बार बाउंस बैक करता हूँ एक अच्छी तरीके से। तो इस बात की खुशी होती है कि जब आज लोग इतने सराहते हैं, लोग उसे पसंद करते हैं और मैं अपने आप को देखता हूँ, मेरे ख्याल से जो मुझे तमाम दोस्त लोग इतने सालों से जानते हैं, पच्चीस साल, तीस साल से जानते हैं कि देखिए क्या होता है, फ़िल्म इंडस्ट्री जो है बड़ी सुपरफिशियल है, बहुत ही एक मुखौटा है और ये सच्चाई को एक्सेप्ट करने में बहुत टाइम लगाती है, ठीक है।
हम्म।
मैंने ज़िंदगी में कभी भी फ़िल्म इंडस्ट्री में रह के भी मुझे हमेशा लगा कि ये आर्टिफिशियल लाइफ है, हम जो जीते हैं या हम लोग फसाद डालते हैं लोगों के सामने।
हम्म।
जो लोग मुझे उतने सालों से जानते हैं वो कहते हैं मधुर तुम अभी भी तुम्हारा जो है एक स्टाइल जो है या तुम्हारा जो जो इनोसेंसी है, तुम्हारी जो चीज़ें हैं, तुम अभी तक बदले नहीं और ना मैं बदलूँगा।
हम्म हम्म।
मेरे लिए ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैं बैठ के सोचूँगा नहीं नहीं मैं फ़िल्म कला मैं फ़िल्म मेकर हूँ, मुझे दुनिया जानती है, पहचानता है। मैंने सक्सेस को अपने आप को बड़ा सीरियसली लेते हुए नहीं देखा है।
हम्म हम्म।
अगर आज मैं रोड पे जा रहा हूँ गाड़ी में बैठ के मेरे, लेकिन मुझे अगर वड़ा पाव खाना है तो मैं उतर जाता हूँ, मैं वड़ा पाव खाता हूँ।
क्या बात है।
मेरे में ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मैं नहीं, मेरी गाड़ी कभी कभी सर्विस पे चली जाती है तो मैं ये नहीं सोचूँगा कि मुझे गाड़ी भेजो किसी को बोलूँगा, मैं ऑटो ले लेता हूँ, मैं ऑटो में चला जाता हूँ।
हम्म हम्म।
मुझे ऐसा बिल्कुल ये कभी नहीं है कि नहीं नहीं मेरे को, मुझे ऐसा ट्रेन में लगता है बीच में को मुगल आज़म देखने के टाउन जाना था तो मैंने ट्रेन ले लिया। <laughs> तो मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं कि मैं ऐसा बैठ के सोचूँगा नहीं नहीं यार ये, क्योंकि मिडिल क्लास जो हमारी वैल्यूज़ है वो हमेशा रहेगी। फ़िल्म लाइन में आज है कल नहीं रहेगा।
जी।
बड़े बड़े तुर्रम खान जैसे हम कहते हैं आए, बड़े बड़े एक्टर, सुपरस्टार, डायरेक्टर बड़े बड़े आए चले गए, ठीक है ना। आपको ज़िंदगी में अल्टीमेटली याद रखा जाएगा पच्चीस साल तीस साल के बाद आपकी फ़िल्म के माध्यम से।
बिल्कुल।
आपकी फ़िल्में बात करेगी, आप नहीं बोलेंगे। कई ऐसे लोग हैं जिनके बारे में, फ़िल्म मेकर के बारे में हमको पता नहीं वो किस तरह के व्यक्ति थे, लेकिन उनकी फ़िल्मों के बारे में हमें पता है। तो मैं चाहूँगा कि ज़िंदगी में जितनी भी मैं फ़िल्में बनाऊँ, लोग यही सोचे कि मधुर ने फ़िल्में बनाई थी, क्या थी वो इन रेट्रोस्पेक्ट जब इसका होगा। मुझे इस बात की खुशी है कि इंडियन फ़िल्म आर्काइव्स वाले ने मेरी हर पिक्चर को अपने आर्काइवल में डाला है, जितनी मेरी पिक्चर है तमाम फ़िल्मों को।
हम्म।
जहाँ होता है मेरे शोज उन्होंने दिखाते, मधुर का रेट्रोस्पेक्ट होता है या मेरी फ़िल्मों को दिखाया जाता है, मेरी पिक्चर को पढ़ाया जाता है। I am Ahmedabad में कॉर्पोरेट केस स्टडी है वहाँ पे। तो इस बात की खुशी होती है कि जब मैं अपने आप को देखता हूँ कि मैं जब I am Ahmedabad में गया था और जब मैंने स्पीच दिया वहाँ पे कि इतना बड़ा इंस्टीट्यूशन, इतना बड़ा वहाँ पे दिग्गज लोग पढ़ने वाले, मैं छठवीं फेल जाके मैं उनको स्पीच दे रहा हूँ, तो मुझे इस बात की खुशी हुई। और मैंने उनको कहा कि मैं हमेशा रिग्रेट करता हूँ मेरे लाइफ में, और मैं तमाम दर्शकों को आपके माध्यम से कहना चाहूँगा, विविध भारती के माध्यम से, कि वो पढ़ाई ज़रूर पूरा करें, वो ग्रेजुएशन करना बहुत ज़रूरी है।
क्या बात है।
मुझे इस बात का हमेशा मलाल रहेगा, रिग्रेट रहेगा कि मैं ग्रेजुएशन नहीं कर पाया। अगर मैं ग्रेजुएशन करता तो पता नहीं शायद मैं और चीज़ों को भी देख पाता अलग तरीके से। लेकिन जितनी भी मैंने पढ़ाई की, मैंने कहा ना कि मैंने पढ़ाई शायद स्कूल में या इंस्टीट्यूट में, कॉलेज में नहीं की, लेकिन मैंने तमाम बुक्स पढ़ी है। मैं बुक्स का काफ़ी एक हमेशा रहा है, वो कहीं ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है कि सरस्वती माता हमेशा पीछे थी कि किताबें पढ़ा करो आप।
हम्म हम्म।
तो किताबें मैंने हमेशा पढ़ी है, इसलिए मेरी इंग्लिश हो या मेरी हिंदी है या मेरे नॉलेज ऑफ़ तमाम चीज़ के वर्ल्ड को लेकर वो काफ़ी अपडेटेड रहते हैं।
हम्म। यहाँ पेज थ्री का गाना सुनते हैं। हाँ।
एक ही गाना लता दीदी का, कितने अजीब रिश्ते हैं यहाँ पे।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये कमाल की बात है, जब मैं हमेशा डरता था कि मैंने, मेरी हमेशा बचपन की ख्वाहिश थी, मैं आपको ये बताऊँ कि जब भी मैं अगर कोई फ़िल्म बनाऊँ और मेरा एक गाना लता दीदी का होना चाहिए लाइफ में, लेकिन लता दीदी बहुत बड़ी सिंगर है, मेरे पिक्चर में क्यों गाना गाएगी? तो जब ये पेज थ्री की बात निकली तो समीर टंडन हमारे म्यूज़िक डायरेक्टर थे तो मैंने उनको बोला, डर डर के बोला, मैंने बोला, यार ये गाना बहुत अच्छा है आ, हम लोग ये लता दीदी से गवा सकते हैं क्या?
हम्म।
तो वो थोड़ा सा उसका उसने बोला हाँ हाँ कॉन्फिडेंस नहीं था अभी। बोला हाँ देखते ये वो है बजट है ये है वो ऐसा ऐसा उसने बोला। मैंने देख लो क्योंकि हमारी बड़ी छोटी फ़िल्म थी पेज थ्री न्यू कमर्स के साथ थी।
हम्म।
तो मैंने आप देख लो। तो उसने क्या किया उसने फिर कॉन्टैक्ट निकाला और उसने एक किसी डमी से गवाया पहले वो गाना। और वो गाना लता दीदी को उन्होंने पहले बोला कि भाई ऐसा मधुर की पिक्चर है, गाना है, कितने अजीब रिश्ते हैं यहाँ पे। एक्टर्स भी नए थे, कोंकणा सेन को जानता नहीं था उसे। तो लता दीदी ने पूछा शायद उनको कौन है? तो बोला कोंकणा नहीं लड़की तो उनको पता नहीं था कौन है। अच्छा तो बोला अब गाना भिजवा दो। लेकिन उन्होंने समीर ने कहा कि मधुर चाह रहे हैं कि आप इंसिस्ट कर रहे हैं कि आप ये गाना गाए बोल के। तो लता दीदी बड़ी चूजी थी उस वक्त पे गाना गाने के लिए इसमें।
बिल्कुल।
2003 की बात कर रहा हूँ मैं ये। तो हमने उनको गाना भेजा, किसी से समीर टंडन ने उसे डब कराया, गाना भेजा, उनको गाना बहुत अच्छा लगा। और दीदी ने बोला कि गाना अच्छा है, लेकिन मैं ट्रैवल वेवल कर रही हूँ, मैं थोड़े दिन के बाद आके गा सकती हूँ कि आप बता लो, आप डेट नहीं बोला लेट नहीं होगा क्योंकि बैकग्राउंड में लिप्त नहीं है इसमें।
हम्म हम्म।
तो हमको चलेगा, कोई इशू नहीं है। तो कुछ एक डेढ़ महीने के बाद मुझे समीर टंडन ने फ़ोन किया, बोला कि लता दीदी गाने को राज़ी हो गई है और वो गाएगी और मैं तो फूले नहीं समा रहा हूँ।
क्या बात है।
देखिए, किसी इंसान का बचपन का ड्रीम अगर पूरा हो जाए, लता मंगेशकर जी गाना गाए उसके लिए, उससे बड़ा ड्रीम क्या हो सकता है? मेरे लिए वो पद्मश्री था। मेरे लिए सबसे बड़ा अचीवमेंट था वो कि मेरे लिए दीदी गा रही है, मेरी पिक्चर में माने हिस्ट्री में रहेगा ये।
क्या बात है। बिल्कुल।
तो मैंने जब वो दीदी का दिन आया गाने वाले का, जिस दिन मेरे को बोला कि दीदी गाना गाएगी, आ रही मैं सवेरे से पूरी रात में सोया नहीं हूँ। और दीदी के गाने, मैं मैं फ़ैन दीदी का, हर गाना मैं उनका सुनता हूँ इतना। और मैं नर्वस हो रहा था कि दीदी यार, मैं उनसे कभी मिला नहीं था। और मैं खुद पहली बार मिलने वाला था दीदी को लेकर।
हम्म हम्म।
और जब स्टूडियो में वो आए, समीर भी था, मैं भी था, मैंने मेरे हाथ पैर गिर गए, लाइक मुझे समझ में ना मैं क्या करूँ। दीदी आई, देखिए उनका एक ऑरा है जब वो आती है, और एक जो उनका जो उनका एक जो स्टाइल है जो आती, एज अ फ़ैन मोमेंट था मेरे लिए।
हम्म। बिल्कुल।
मैं उनको सिर्फ ऑब्जर्व कर रहा था, मैं अभी तक मैं मिला नहीं, कुछ नहीं। तो जब फाइनली वो रिकॉर्डिंग रूम में गई, उन्होंने बोला कि मैंने थोड़ा घर से खाना लाया है और मैं चाहूँगी हम सब खाए मिलके।
हम्म।
तो मैं बड़ा ही एकदम ये हो गया।
अरे गजब।
और वो आई तो मेरे को समीर ने मिला कि Madhur Bhandarkar है, तो मेरे से उन्होंने ऑब्वियसली मराठी में बात करना शुरू कर दिया और बोला कि आपको खाना खाना है।
<laughs>
बोला हाँ हाँ दीदी खाते खाना। और मैं तो मैंने उनको देख ही रहा था बस दीदी को, बस मैंने उनके पैर छुए और उन्होंने खाना लाया, उन्होंने थोड़ा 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 खाना खाया और बोला कि अभी चलो गाना शुरू करते, लिरिक्स दे दीजिए मुझे। लिरिक्स लेके वो बैठी और मैं डर के उस तरफ आया, समीर उनको समझा रहा था, मैं ग्लास के उस तरफ था और मैं बस उनको ऑब्जर्व कर रहा था। इतने में इतने में समीर ने बोला कि दीदी बुला रही है आपको, तो मुझे माइक पे आवाज़ है कॉल बैक पे, तो बुला रही है। तो मैं अंदर गया, मिला अरे क्या हो गया? तो बोला दीदी बात कर रही हाँ दीदी बोलो क्या है। तो मेरे को उन्होंने बोला बताइए गाना कैसा गाना है। मैंने लता दीदी जी को मैं क्या बताऊँ गाना कैसा गाना है। तो मेरे लिए तो यही था कि लता दीदी गाना गा रही है मेरे लिए। तो देखिए सबसे बेस्ट होती इतने मंझे हुए भारत रत्न दीदी, और मैंने जिस तरह उन्होंने वो बोली देखिए मधुर क्या होता है, फिल्म जो होता है डायरेक्टर का मीडियम होता है।
हम्म।
ये इतनी बड़ी चोटी की कलाकार कह रही है कि डायरेक्टर का मीडियम होता है। मैं बहुत गाना गा चुकी हूँ, मुझे बताइए आपको इसमें सुर क्या चाहिए, मुझे बताइए कि आप इसमें क्या देखना चाहते हो, क्योंकि आपकी हीरोइन को मैं जानती नहीं हूँ, मुझे बताइए कि आप इसकी फिलोसॉफी क्या है, क्योंकि फिलोसॉफिकल गाना है।
हम्म। बिल्कुल।
तो मैंने बोला यार इतने बड़े कलाकार और इस तरह की बातें, ऐसा लग रहा था न्यू कमर बात कर रहा कोई, ये कोई न्यू कमर कर सकता है ऐसा कि हाँ ठीक है यार चलो गाना गा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैंने उनको फिलोसॉफी के बारे में थोड़ा बताया, पिक्चर की फिलोसॉफी में कि ऐसे ऐसे होता है, पार्टी का होता है, ये होता है, लाइफ ऐसी है, सुपरफिशियल लाइफ है, थोड़ा उनको मैंने ब्रीफ दिया। तो मैंने बोला नॉर्मल दीदी मेरे मेरे लिए आप लता दीदी वैसे गाना गाइए।
हम्म।
तो बोला नहीं मैं सिर्फ फिलोसॉफी के थॉट को सोचना चाहती हूँ, उसमें बोला मेरे को थॉट चाहिए, इसके पीछे का थॉट क्या है पिक्चर का।
हम्म हम्म। हम्म।
और उसका एक स्लो वर्जन भी हमने एंड में प्ले किया दीदी का गाना। तो दीदी बोली ठीक है ठीक है। मैं तो माने हक्का बक्का हो गया कि यार इतने बड़े कलाकार में इतनी सिंप्लिसिटी है कि वो आज भी इतने गाना गाने के बाद लता मंगेशकर जी कह रही है आपको गाना किस तरह का चाहिए बताइए।
क्या बात।
माने ये उनमें बहुत बड़ी बात है। कोई मैंने उसकी बहुत से सिंगर आए मेरे सामने गए, किसी को इंटरेस्ट होता नहीं है, वो गा लेते अपना चले जाते जब तक उनको बोलो नहीं, but that is Lata Mangeshkar and Asha Bhosle also. मैं दोनों की दीदी के साथ काम किया और कितने अजीब उन्होंने गाना गाया जो आज की तारीख में कल्ट गाना है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आज भी किधर भी कुछ भी होता लाइफ की फिलोसॉफी, जितने चैनल है वो कितने अजीब रिश्ते गाना चलाते हैं। तो मेरे ख्याल से ये अपने आप में बड़ी बात है। उसके बाद उन्होंने जेल का गाना गाया दाता सुन मौला सुन, जो बहुत ही अच्छा प्रार्थना गाना था वो वो आज भी तिहाड़ जेल में सवेरे उसको चलाते हैं लोग वहाँ पे ऐसा प्रार्थना के तौर पे।
हम्म हम्म।
और बहुत खुशी होती है इस बात की कि दीदी ने मेरे लिए गाने गाए।
विविध भारती अपने साठ बरस इस साल पूरे कर रही है और ज़ाहिर है कि विविध भारती से आपका गहरा नाता रहा होगा बतौर श्रोता भी और बाद में बतौर डायरेक्टर आप कई बार हमसे मुखातिब हुए।
बहुत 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 बहुत। मेरे ख्याल से विविध भारती के अलावा मैं सोता नहीं था, चाहे वो बेला के फूल कार्यक्रम हो या भूले बिसरे गीत हो, कहीं ऐसी चीज़ें जो है विविध भारती हमारे लिए बचपन में तो सेवेंटीज़ के लिए हमारे लिए तो ये पल्स था कि हमें विविध भारती के हिसाब से साढ़े ग्यारह बजे जब बेला के फूल आता था हम तब सोते थे, उससे पहले सोते नहीं थे।
जी बिल्कुल। जी।
तो मुझे याद है ऐसी चीज़ें जब रेडियो खत्म हो गया टू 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 बजता था, वो साउंड अभी भी मुझे याद है।
क्या बात है।
डैडी वो बोलते डैडी डैडी सो जाते, डैडी रेडियो बंद करो हो गया। तो ये कई चीज़ें हैं जो बचपन में आपको याद आती है और रहेगा भी आपको।
जी तो एक आखिरी गाना विविध भारती के नाम।
दीदी का गाना और किशोर दा का आंधी फ़िल्म का।
जी। मधुर बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया इंटरव्यू के लिए और विविध भारती से आपका नाता इसी तरह बना रहे।
Thank you so much thank you.
Aaj Ke Mehmaan कार्यक्रम में अभी आपने सुनी जाने माने निर्देशक पद्मश्री Madhur Bhandarkar से अपने इस दोस्त यूनुस खान की बातें। इस कार्यक्रम के रिकॉर्डिंग इंजीनियर प्रदीप शिंदे और मंगेश सांगले। विविध भारती की ओर से इस कार्यक्रम को प्रस्तुत किया शकील बख्शी ने।
आज पिटारा लाया था।
Aaj Ke Mehmaan.
आप और हम अब मिलेंगे अगले हफ़्ते आज ही के दिन। मगर पिटारा तो भाई हर रोज खोला जाता है। कल भी खोलिए, रोज खोलिए और सुनिए। पिटारा पिटारा पिटारा।